आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
हेलो गाइस, इस वीडियो में क्वेश्चन देखेंगे जो कि बेस्ड है रेडियस ऑफ न्यूक्लियस पे। क्वेश्चन में क्या बोला है, the stable nucleus which has radius half of Zn sixty four is, और हमें ऑप्शन दे रखे हैं ये। तो क्वेश्चन क्या है कि Zn sixty four हमारे पास एक न्यूक्लियस है, 64 यहाँ क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, मास नंबर, ठीक है। तो हमें बताना है कि इसका जो भी रेडियस है, तो इनमें से ऐसा कौन सा एलिमेंट है जिसका रेडियस इसके रेडियस के हाफ है। तो देखो, हमें पहले पता होना चाहिए कि जो रेडियस ऑफ न्यूक्लियस होता है वो क्या होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू ए की पावर, यानी मास नंबर की पावर वन बाय थ्री। यहाँ ए क्या है, मास नंबर, ठीक है, ए है यहाँ मास नंबर। तो देखो, हमें यहाँ से ये लिख सकते हैं R is equal to R naught into A की पावर वन बाय थ्री, ठीक है। हम क्या करते हैं, पहले इसका रेडियस निकाल लेते हैं, ठीक है, और फिर देख लेंगे कि इनमें से कौन सा है जो इसके रेडियस का हाफ है, ठीक है। तो देखो, आर फोर यहाँ लिख देते हैं Z N, R four, sorry यहाँ नहीं, अगले स्टेप में लिख लेते हैं। तो आर फोर जेड एन क्या हो जाएगा, मतलब radius of nucleus of zinc, वो क्या हो जाएगा, आर नॉट ए हमें कितना दे रखा है, 64 की पावर वन बाय थ्री, मतलब मास नंबर 64 दे रखा है। तो 64 की पावर वन बाई थ्री कितना होता है, 4 होता है, समझ गए। तो आर ऑफ जेड एन हो जाएगा हमारे पास 4 इंटू आर नॉट, ठीक है। अब पहला तरीका तो ये है कि हम इन सब का रेडियस निकालें। दूसरा तरीका क्या है कि हम मान लेते हैं जो दूसरा वाला न्यू, दूसरा वाला एलिमेंट है उसका रेडियस क्या है, आर एक्स है, और वो हमें कितना दे रखा है, half of radius of Z N, है ना। और रेडियस ऑफ जेड एन कितना है, इसके इक्वल फोर आर नॉट के इक्वल। तो यहाँ हम ऐसे लिख सकते हैं R of X is equal to half of R of Z N, जो कि कितना दे रखा है हमें, फोर आर नॉट. पर प्रॉब्लम क्या है, ये हमारा रेडियस में रिलेशन है और हमें मास नंबर में निकालना होगा, क्योंकि हमें इस ऑप्शंस में तो मास दे रखा है, है ना। तो यहाँ क्या करते हैं, आर एक्स को मास नंबर की फॉर्म में लिख लेते हैं। वो कैसे लिख सकते हैं हम, ये हो जाएगा आर नॉट इंटू सपोज जो भी हमारा न्यूक्लियस है उसका मास नंबर ले लेते हैं ए डैश या ए एक्स भी ले सकते हो। तो ये हो जाएगा आर नॉट ए डैश की power one by three is equal to one by two into four R naught, ठीक है। तो ये टू से ये टू कैंसिल हो जाएगा, फोर कैंसिल हो जाएगा, और हमारे पास इधर तो आ जाएगा टू आर नॉट, और यहाँ क्या आ जाएगा R naught into A dash की power one by three, A dash की पावर वन बाय थ्री। यहाँ से एक आर नॉट से एक आर नॉट कैंसिल हो जाएगा और ए डैश की पावर वन बाय थ्री है ना। सपोज यहाँ हम ये लिखें ए डैश की power one by three is equal to two. अब दोनों तरफ हम क्या करते हैं, क्यूब रूट, मतलब क्यूब ले लेते हैं, रूट नहीं क्यूब ले लेते हैं दोनों तरफ। तो ये हमारे पास सिंपली ए डैश हो जाएगा और टू का क्यूब कितना हो जाएगा, एट। तो हमारे पास ये जो दूसरा वाला एलिमेंट है उसका मास नंबर कितना होना चाहिए, एट। तो इस ऑप्शन में देख सकते हो सिर्फ बेरिलियम का मास नंबर क्या है, एट। तो हमारा ऑप्शन फोर करेक्ट हो जाएगा। बेरिलियम का जो रेडियस होगा, मतलब बेरिलियम के न्यूक्लियस का जो रेडियस होगा वो होगा हाफ ऑफ Zn के न्यूक्लियस के। Thank you guys for watching this video.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।